हाँ तो मेरे प्यारे दोस्तों क्या हाल है आप सबका होफ़ुली आप सबका हाल बहुत इच्छ है आप अपनी लाइफ को इंजोई करें हो यर हाँ मेरे को पता है कि आज कल जो हमारी मुलाकात है न वो काफी कम होती है बट मैं एक चीज हमेशा make sure करता हूँ कि मैं जितनी भी वीडियो आपके लिए लेकर रहा हूँ वो 100% honest हो क्योंकि brands तो आते जाते रहते हैं बट then again जो हमारा relation है इतने सालों का वो खराब नहीं होना चाहिए तो आज की वीडियो में मैं आपके लिए एक clear and concise review लेकर आया हूँ galaxy m12 का पहले बता रहा हूँ कि ये एक review unit आई थी हमारे पास बट इसका मतलब ये नहीं है कि मैं किसी भी तरीके से इसके तरफ जो है biased हूँ मैं आपको clear cut चीजे इस वीडियो में बताऊँगा ताकि आपको पता लग जाए अगर आपने ये phone लेना है तो कौन सा variant लेना है अगर आपकी ये need है तो आपको ये phone नहीं लेना है और किन areas में ये phone बहुत अच्छा है start करेंगे सबसे पहले main चीज से जिसके बारे में सबसे ज़्यादा बात होती है performance में यहाँ पर exynos का 850 processor यूज किया गया है जो अच्छी बात है कि ये 8 nanometer पर construct किया गया है यहाँ पर जो GPU है वो Mali G52 है आप यहाँ पर धियान रखें कि जो इस phone की display है ना जिस पे आप लो पुश करना होता है तो उसका GPU काफी अच्छा चाहिए यहाँ पर अगर इस phone में वही आता power VR GE8320 तो यहाँ पर कोई फाइदा नहीं था 90 Hz देने का तो Mali का जो G52 है एक decent GPU है इस price segment में हाँ आप top quality game high performance setting में नहीं खेल पाओगे बट जो entry level gaming होती है वो आप अराम से कर अच्छी बात है कि LPDDR4X का यहाँ पर जो RAM है उसका use किया गया EMMC storage है मैं चाहता था कि यहाँ पर UFS हो तो ज़्यादा बढ़िया बात होने थी बट अभी के लिए entry level gaming हो जाएगी UI में आपको जो है 1UI 3.1 देखने को मिलता है काफी सारे practical features है और जो अभी के लिए UI का experience है इस बात का आप ध्यान रखे कि smartphone ने अभी के लिए काफी अच्छा perform कर रहा है और हमने इसे adaptive setting पे रखा जहां पे यह 90Hz और 60Hz में switch करता रहता है बट अगर आप इसे 60Hz पे lock करना चाहते तो वो भी आप कर सकते हो उसके बाद इस processor का सबसे बड़ा advantage है battery क्योंकि 8 nanometer का यह processor ह और उसके बाद 720p display है तो जो battery life आपकी होगी वो काफी अच्छी है 6000 mAh की यहाँ पे battery दी गई है दो दिन का battery backup आपको easily मिल जाएगा 15W की charging की spot है और 15W का charger box में आता है type C वाला good thing battery life में कोई भी कमी नहीं होगी यहाँ पे ठीक है display की बात कर लेते हैं 6.5 inch की display आपको दिये गई है IPS LCD 90Hz display है HD plus display है मैं hope कर रहा था कि इस budget में full HD plus अब Samsung को दे देनी चाहिए बट then again अभी के लिए इन्होंने 90Hz दिया तो आप अपने हिसाब से दे लो positive बात यह है कि wide wing level L1 का sport दिया गया है अगर मैं display quality की बात करूँ तो यहाँ पर एक अच्छी display है बहुत जदा exceptional नहीं है बट budget के हिसाब से ठीक है side bezel bottom chin ठीक है और उपर एक drop down notch दी गई है तो overall display experience इसका ठीक रहेगा आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है यहाँ पर जो cameras है वो back में 4 cameras quad camera setup आपको देखने को मिलते है जो 48 megapixel का main camera वो Samsung का ISOCELL GM2 है 5 megapixel का ultra wide है 2 megapixel का depth और macro camera आपको rare में देखने को मिलते हैं आपके आगे कुछ screenshot है कुछ samples है जो camera से हमने लिए है आप हमें बताएं कि इसके आपको color reproduction कैसी लगी rare camera की performance budget के according काफी बढ़िया मैं कहूंगा 8 megapixel का selfie camera आपको देखने को मिलेगा आपके सामने sample shots है आप judge कर सकते हो से मेरे recording color reproduction और saturation बिल्कुल point पर है sharpness ठीक है low light में performance डिप होती है last में मैं बात करना चाहूँगा build quality की यहाँ पर जो plastic का use किया गया सारा के सारा phone अच्छी बात है कि back में आपको matte finish देखने को मिलती है और texture देखने को मिलती है जिससे आपका grip अच्छा हो जाता है यह phone बहुत light weight नहीं है 221 ग्राम के आसपास इसका weight है क्योंकि 6000 mAh की battery लोगा बट जैसे जैसे आप इसे use करोगे आप इसके used to हो जाओगे अगर मैं कुछ और features की बात करूँ तो dedicated micro sd card slot मिल जाता है एक positive चीज है और उसके बाद आपको side mounted fingerprint scanner देखने को मिलता है जो की fast and reliable है तो यह है जी galaxy m12 overall as a smartphone आप देख सकते हैं कि इसके दो variant है 464 जो की 11,000 अगर आपने एक ऐसे phone के साथ जाना है ठीक है जिसमें आपको 90 Hz की display मिल जाए battery life आपको बहुत अच्छी चाहिए camera performance आपको अच्छी चाहिए and उसके बाद UI में performance ठीक चाहिए and आप बहुत बड़े gamer नहीं हो तो galaxy m12 एक अच्छी choice है 464 वाला जो इसका variant है वो मेरे coding value फर मन नहीं है 6128 मेरे coding आप मतलो क्यूंकि आपको 464 में ही dedicated micro SD card slot मिल जाएगा but then again अगर आपकी storage नीड्स जादा तो आप 6128 GB को consider कर लो तो ये एक as a whole package galaxy m12 आपके साथ है अब आप मेरे को बताओ कि आपको ये smartphone कैसा लगा अगर आप इसे consider करोगे तो हमारे link से ले ले लेना and definitely video अच्छा लगा तो like कर देना अच्छा लगता है जब आप इतनी motivation देते हो वीडियो को देखते रहने के लिए शुक्रिया